Hello friends, welcome back to pretty corner. Radhe Radhe दोस्तों, और आज की इस वीडियो में हम लोग करेंगे दशहरे की पूजा। और दशहरे का पर्व बुराई पर अच्छाई की जीत को भी दर्शाता है। तो देखिए, सबसे पहले हमने इस तरीके से अपना जो है मिट्टी से और गोबर से थोड़ा सा चौक लीप लिया था और उसके बाद यहाँ पर मैं ये हमारा जो चौक मांडा जाता है दशहरे के लिए वो मांड रही हूँ। कुछ लोग कहते हैं ये रावण बनाया जाता है, कुछ लोग कहते हैं भगवान रामचंद्र जी बनाए जाते हैं। तो सब लोगों की अलग बात है। हम लोग इन्हें जो है रावण कहते हैं। तो मैंने यहाँ पर ये बना लिए हैं हल्दी से और आटे से। और जैसा कि आप लोग भी जानते ही हैं कि रावण बहुत ज़्यादा ज्ञानी था, उसे बहुत महाज्ञानी कहा जाता था और ऐसा माना जाता था कि अगर रावण थोड़ा और समय तक जीवित रहता तो ऐसा कहा जाता है कि वो धरती से लेकर स्वर्ग लोक तक की एक सीढ़ी बना देता, इतना ज़्यादा ज्ञान था उसमें। और ऐसा कहा जाता है उसकी सिर्फ और सिर्फ अंत का यही कारण था कि ज्ञान के साथ साथ उसमें अहंकार आ गया था। तो ऐसा भी माना जाता है कि हमें कभी भी अहंकारी नहीं होना चाहिए। तो देखिए, ये मैंने गाय के गोबर से थेपड़ी बना ली है, गोल गोल छोटी छोटी। तो हम लोग तो इसे थेपड़ी ही बोलते हैं, आप लोग क्या बोलते हैं प्लीज मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। ऐसा कहा जाता है कि ये रावण के दस मुंह होते हैं और आप इसे गाय के गोबर से ही बनाइएगा, भैंस के गोबर से इसे नहीं बनाते हैं। और आपको कहीं गौशाला वगैरह में गोबर आसानी से मिल जाएगा और आपके आसपास हो तो आप वहाँ देख लीजिएगा। लेकिन अगर उसके बाद भी आपको नहीं मिल रहा है किसी भी प्रकार से, तो अगर आपके पास सूखे उपले हैं छोटे छोटे तो आप वो रख सकते हैं। और अगर मतलब उपले गोबर कुछ भी नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसकी जगह पे आटे की लोई बना के दस वो रख लीजिएगा, तो आप वो भी रख सकते हैं। तो आप आटे की रखें या गोबर की रखें तो उस तरीके से आप रख लीजिएगा, पांच इस तरफ या पांच इस तरफ, या आप दो ऊपर दो नीचे और तीन तीन दोनों साइड में, जैसा भी आपको ठीक लगे आप इस तरीके से रख लीजिएगा। लेकिन ट्रेडिशनल तरीका इस तरीके से गोबर की थेपड़ी लगाने से ही होता है। और बाद में इन थेपड़ियों का क्या करेंगे वो भी मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। तो देखिए, इस तरीके से हमने दोनों साइड पर हमारी ये जो गोबर की थेपड़ी थी दस वो रख ली है। और ये देखिए, ये कुल्हिया होती है, हम लोग इसे कुल्हिया ही कहते हैं। इसके ऊपर सब, इसके कंठ पे ना ये आप इस तरीके से कलावा बांध लीजिएगा और अंदर वो जो खील आती है फीकी वो, और ऊपर इस तरीके से हम पताशा रख देते हैं एक ढक्कन की तरह। और इस तरीके से हमें ये दस तैयार करनी होती है। और ये जो मिट्टी की कुल्हियाएं होती है ना, ये बहुत आसानी से जो कुम्हार वगैरह होते हैं, जहाँ से हम ज्वारे बोने के लिए लाते हैं, वो तोला लाते हैं या घड़िया वगैरह लाते हैं, वहाँ बहुत आसानी से मिल जाती हैं। लेकिन अगर आपको नहीं मिल रही हैं तो कोई बात नहीं, आप इसकी जगह पे जो है कटोरियों में भी ये रख सकते हैं, डोने आते हैं जो पत्तल वगैरह उनमें भी रख सकते हैं। तो इस तरीके से आप दस जगह रख लीजिएगा। इस तरीके से पहले खील भर लीजिएगा, उसमें पताशा रख लीजिएगा और उसको भी अपनी पूजा में इस तरीके से आप रख लीजिएगा। और इसके बाद घर के सभी सदस्य को आप एक साथ बुला लीजिएगा और उसके बाद पूजा स्टार्ट कर लीजिएगा। हमारे यहाँ पर ये पूजा विशेषकर जेंट्स करते हैं। तो सबसे पहले जो ये रावण होते हैं इनको तिलक किया जाता है और उसके बाद थोड़े से चावल चढ़ाए जाते हैं।
इस तरीके से घर के सभी सदस्य एक एक करके ऐसा कर सकते हैं। कोई एक बड़ा इंसान भी पूज सकता है पहले, और उसके बाद हम यहाँ पे ये दिया लगा देंगे और फिर हम अपना दिया प्रज्वलित कर लेंगे। उसके बाद हम जो ये हमने भगवान बनाए हैं उनको वस्त्र रूपी कलावा अर्पण कर देंगे इस तरीके से। थोड़े से फूल चढ़ा दीजिएगा आप, फूल ऑप्शनल है, अगर हो तो आप चढ़ा दीजिए, नहीं फूल नहीं है तो कोई बात नहीं। और अब ये जो हमने स्वास्तिक बनाए थे उनके ऊपर भी इस तरीके से हम थोड़ी सी रोली चढ़ा देंगे, थोड़े से चावल चढ़ा देंगे और वस्त्र रूपी कलावा चढ़ा देंगे। तो इस तरीके से हम इन दोनों स्वास्तिकों को भी पूज लेंगे इस तरीके से। और जो हमने ज्वारे बोए होते हैं, नौ दिन के नौरते किए होते हैं, आज के दिन वो हमें विशेष रूप से चाहिए होते हैं। और हमने ये ज्वारे लेने हैं। और इस तरीके से जो हमने रावण के दस मुख बनाए थे, पहले इन्हें हमें रोली से तिलक करना है, थोड़े से चावल चढ़ाने हैं, वस्त्र रूपी मोली चढ़ानी है। और उसके बाद ये जो हमने ज्वारे लिए हैं, थोड़े थोड़े से ज्वारे तोड़ लीजिएगा आप और इस तरीके से इन्हें इस मुख पे रखना है। ऐसा कहा जाता है कि ये रावण के दस मुख हैं और इनके इन मुखों पर ये ज्वारे लगाने होते हैं हमें। उसके बाद ये जो हमने प्रतिमा बनाई है उनके ऊपर भी हमें जैसे ऊपर थोड़े से ज्वारे रखने होते हैं, जैसे कान पे लगाए जाते हैं आज के दिन ज्वारों को ना, तो ऐसा करते हैं जैसे इनके भी हमने कानों पे ये ज्वारे रख दिए हैं। तो इस तरीके से आपने ये ज्वारे चढ़ा देने हैं। और ये ज्वारे जो है आप संभाल के भी रख सकते हैं अपने, जहाँ भी आप अपने तिजोरी वगैरह पैसे वगैरह रखते हैं वहाँ इन ज्वारों को रख लीजिएगा। बच्चे अपनी किताब वगैरह में भी इन ज्वारों को रख सकते हैं, बहुत अच्छे रहते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने पताशे से भोग लगा दिया है। कई कई लोग आज के दिन औजारों की भी पूजा करते हैं, शस्त्रों की, तो आप चाहें तो अपने ये जो आपने रावण बनाए हैं उनके बीच में भी आप अपनी बुक्स या ये औजार वगैरह रख सकते हैं, चाबियां वगैरह रख सकते हैं। लेकिन हम लोग इसी तरीके से पूजा करते हैं तो मैं आपको इसी तरीके से दिखा रही हूँ। उसके बाद ये मैंने थोड़ी सी खीर चढ़ा दी है और जो भी आपने भोग में बनाया हो, खीर पूरी हलवा, आप उसका भोग लगा दीजिए। कई लोगों के यहाँ पे कच्ची रसोई बनती है, कई लोगों के यहाँ पे पक्की रसोई बनती है, तो जैसा आपने बनाया हो उसका भोग लगा दें। उसके बाद सभी लड़कियां जो हैं घर के सभी जेंट्सों को इस तरीके से तिलक कर देती हैं और कान पे ना ये ज्वारे जो हमने उगाए हैं, थोड़े थोड़े ज्वारे दोनों कानों पे टांग दिए जाते हैं और बदले में सभी लोग जो लड़कियां होती हैं उन्हें गिफ्ट और इस तरीके से ये कुछ रुपए उपहार में देते हैं। और पूजा हो जाने के बाद ये जो हमने दस कुलियाएं भर के रखी थी ये आसपास अड़ोस पड़ोस में बांट दी जाती हैं या फिर आप बच्चों को बांट दीजिएगा। तो बहुत खुश भी होते हैं बच्चे इस तरीके से ये खिलौने से में निकलती हैं छोटी छोटी कुलियाओं में से चीज़ और खाते हैं, तो ये बांट दी जाती है। फिर आसपास में जो भी बच्चे हों या हमारे यहाँ पे तो ना अदल मतलब जैसे अड़ोसी पड़ोसियों में सबके घर पर दो दो कुलियाएं बांट के आते हैं और ऐसे ही वो लोग हमारे घर पे दे के जाते हैं। तो इस तरीके से आप ये कुलियाएं बांट सकते हैं। और हमने सुबह रावण पूजना होता है और शाम को जब रावण दहन का टाइम होता है उस टाइम पे आप इसे जो है हटा सकते हैं या फिर आप नेक्स्ट डे पर भी हटा सकते हैं। तो ये जो हमने थेपड़ियां बनाई थी इन्हें आप उठा के कहीं ऐसी जगह रख दीजिए जहाँ पे ये अच्छे से आराम से अपने आप सूख जाएं। और उसके बाद जो है जिस दिन देवउठनी ग्यारस आती है, जिस दिन देव उठाए जाते हैं, हमारे घर पे ऐसा रिवाज है कि उस दिन रात को ये थेपड़ियां जलाई जाती हैं और वहीं पर बैठकर जो है गीत गाए जाते हैं, भजन वगैरह गाए जाते हैं। और उसमें ना अपना जब ये थेपड़ी जलाते हैं उसमें सब लेडीज मिलकर ऐसा कह, करते थे कि ना नाड़ा जलाते हैं थोड़ा सा अपना, तो हमारे यहाँ तो यही किया जाता है। आप बताइएगा कि आपके यहाँ भी ऐसे किया जाता है या नहीं, या फिर कुछ लोग ऐसा भी करते हैं कि इन थेपड़ियों को फिर बाद में यूज़ कर लेते हैं भोग वगैरह लगाने के लिए, अंगारी करने के लिए, तो आप उस तरीके से भी कर सकते हैं। और जैसा हमारे यहाँ होता है नाड़ा वगैरह जलाने का, आपके यहाँ भी होता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो इस तरह से हम बहुत ही सरल तरीके से दशहरा की पूजा करते हैं। तो आपको वीडियो कैसी लगी, आपको हमारा दशहरा पूजन कैसा लगा, प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसी तरह के हिंदू धर्म से रिलेटेड सभी पाठ पूजा कथाओं के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि सभी तक ये पहुंच सके, और अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।